1st January 2020 से आज तक stock और nifty दोनों का ये comparative चार्ट है जो 0% से शुरू होता है 1st January से मार्ज 2020 तक nifty 38% डाउन था और ये stock भी लगबग 30-35% नीचे था इसका मतलब ये company ने correction के समय में अच्छा प्रदर्शन किया January 2020 से current date तक 30% का appreciation हुआ है owners की wealth में ये stock ने nifty 50 index से better performance दिया है long term में stock ने कैसा प्रदर्शन किया वो भी पता करना चाहिए 1-1 2014 को share price थी और index था 6 साल बाद share price थी और index था lockdown में जब lowest point market थी तब 23 मार्च 2020 को share price थी और index था और current price है और index है अगर हमें nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में 4 बाते होनी चाहिए 1-1 लंबी यूदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए 2-2 जब market में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए nifty के मुकाबले 3- जैसे ही market recover होती है हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए nifty के मुकाबले 4- हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा share nifty से better है या नहीं यानि कि पहले 3 points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1-1-2014 को 1 लाग रुपए इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बात 1 जानिवरी 2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए मार्च में इस investment की value हो गई 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गई मार्च 2020 में इस investment की value हो गई और करण निफ्टी 50 investment की value है निफ्टी में appreciation ज्यादा हुआ है इसलिए first point निफ्टी ने जीत लिया है second point share में जीता third point share में जीता overall निफ्टी जीता यही figure चार्ट में देखते हैं एक मिनिट के लिए हम यह भी सोचना चाहिए कि यह share और निफ्टी का index जैसे पिछले साथ सालों में चले हैं वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी value कहां पहुचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% interest से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले निफ्टी ने कितने percentage का return दिया यह share ने कितने percentage का return दिया यह comparison है 1st October 2020 से आज तक की यहाँ पर share मजबूत रहा यह comparison है 1st December 2020 से आज तक की यहाँ पर share मजबूत रहा Thank you